So, hey everyone and welcome back to another very important video session from your own channel, Ozone Classes. My name is Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. So, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about some crucial tricks to understand and to learn the examples of different kind of families given in NCRT. So, Morphology of Flowering Plants में आपको काफी सारी families दी हुई हैं जैसे की Solenacee, Fabacee, Liliacee, लेकिन उनके examples बहुत ही ज्यादा tough हैं याद करने के लिए और वो आपस में mix हो जाते हैं तो यहाँ पर मैं कुछ simple sentences आप लोगों को बताने वाला हूँ जिस basis पर आप लोग आसानी से उन सब examples को सारी हैं, so I hope आपको अच्छी लगेंगे, so अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel जोई नहीं किया है तो प्लीज कर लीजे, ozone classes नाम से आपको telegram पर channel मिल जाएगा, और आपने अभी तक मेरा backup channel अगर subscribe नहीं किया है तो आप subscribe कर सकते हैं, इसका link आपको description में मिल जाएगा, यहाँ पर हम toppers के interviews जो है, वो लेने वाले हैं, और काफी सारा amazing content इस पर डलना start हो चुका है, तो you can go and you can follow it up, and if you are on Instagram, then you can follow me upon Wipin Sharma Biology, which is my official Instagram ID, चले, तो यह slide जो है, बहुत अच्छी मुझे लग रही है यार, personally, जूट नहीं बोलूँ मा, बहुत प्यानी लग रही है, so आप मुझ but still वो घोडे पर गई है, और वो क्या लेने गई है, सबजी लेने गई है, और tobacco लेने गई है, यानि वो सबजियां और तमाकू खरीदने गई है, घोडे पर बैठके, market के अंदर, so समझ लीजे, तमाकू उनके पिताजी के लिए, और सबजी उनकी मम्मी के लिए, तो यह आ पर बेला और यहां पर बेला डोना, exactly same words है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी याद करने में, अश्व का मतलब क्या हो गया, अश्व का मतलब हो गया, आपका अश्वगंदा, अश्वगंदा, okay, अश्वगंदा, medicinal plant, very very important from examinations point of view, तो बेला डोना हो गया, आपका टोबैको का मतलब टोबैको itself, तो इसमें कुछ जादा छेड़ खानी करने की ज़रूत नहीं है, टोबैको आपका as it is, आपका, you know, example में आ जाएगा, सबजियों में आपकी सबसे कॉमन सबजियां जो आप खाते हैं, that is potato, solenum tuberosum, that is your potato, solenum melongina, that is your brinjal, और इसके साथ सबस कॉमन आपको यही देखने को मिलती है, तो बेला भी यही लेकर आ रही है, लेने चली, चली का मतलब क्या है, चिल्नी, which is also a very important vegetable, spices में भी यह यूज होती है, चिल्नी से आपका मसाला बनता है, चिल्नी स्पाइस, तो यह आपका स्पाइस हो गए, यह सारी आपकी वेजिटे सबजी लेने चली, यानि कि क्या हो गया, बेला का मतलब बेलाडोना, अश्व का मतलब क्या हो गया, अश्वगंदा, पे का मतलब पैटूनिया, टोबैको का मतलब टोबैको, सबजी का मतलब आलू, टमाटर और बैगन, और इसके साथ आपका चली का मतलब हो गया, चिल्नी तो यह आपके solenacy के सारे important examples आपको directly याद हो गए with their crucial functions अगला देखें अगली family कौन सी आपकी linearity ओके सो linearity के अगर आप देखेंगे आजपास अकेला coach glorious and talented एक लड़का है गाओं का जिसको cricket सीखना है या golf सीखना है जो भी आप अच्छे से समझना चाहे कंचा सीखना है कुछ भी मान लो तो उसके आजपास जो है एक ही coach है जो कि glorious और talented है glorious मतलब उसके स्थापित की होगा की इरतिमान की जो यूनो गूंज है वो बहुत दूर तक है और वो talented भी है तो वो लड़का उसके पास coaching लेने जाना चाहता है आसपास का मतलब क्या होगा asparagus ओके सारे के सारे जो आपके alpha bets हैं these are exactly similar to asparagus ओके which is a vegetable तो a यहाँ पर आ गया उसके बाद s आ गया उसके बाद p आ गया उसके बाद दोबारा s आ गया तो asparagus से बहुत relevant है आपका आसपास अकेला का मतलब क्या होगया अकेले का मतलब क्या होगया alloy okay that is your aloe vera aloe vera देखा है पतंजली बाबा छोड़ते नहीं हर चीज में डाल देते हैं यह वही alloy है यह आपके skin care से लेके आपके काफी सारे important remedies में भी use किया जाता है so a आ गया यहाँ पर l आ गया that is alloy okay al यहाँ पर आ गया तो aloe vera जो है वहाँ पर इसकी बात की जा रही है coach का मतलब क्या होगया coach में जो words आ हैं वह आपको ध्यान देने है co और ch तो यहाँ पर क्या होगया आपका colchicum is very very important and essential तो co और ch आपका बिलकुल relevance में आ गया है तो co ch relevance में है तो यह colchicum हो गया जो कि आपको किस से मिलता है आपको colchicum autumn nail से मिलता है colchicum autumn nail and it is a mitotic poison okay it is a mitotic poison यानि कि आप mitosis को अगर आप alter कराना चाहते हो तो आप colchicum डाल सकते हो यह polyploid यह आपका induce करा देता है glorious का मतलब क्या हो गया glorious का मतलब हो गया gloriosa नाम में ही सब कुछ है gloriosa right very simple and t का मतलब क्या हो गया t l का मतलब हो गया आपका tulip तो देखो यार एक में भी बिलकुल confusion का scope नहीं है आपके relevant जो alphabet है t l वो यहाँ पर आ रहे हैं तो सारी की सारी जो tricks है आपकी बहुत बहुत सटीक तरीके से बनाए गई है आसपास अकेला coach glorious and talented यानि आसपास का मतलब asparagus बोलने से ही आ रहा है अकेलाग में आपको A और L देखना है that is alloy, coach जब आप देखेंगे that is colchicin, glorious जब आप देखेंगे तो glorious है यह तो बिलकुल direct है talented में T और L जब आप देखेंगे तो tulip जो कि आपका क्या होता है आपका आपके ये जो होते हैं basically आपके ornamental plants होते हैं ornament के तोर पर उगाए जाते हैं क्योंकि liliacy आपका है ही बहुत प्यारी family यहाँ पर आपको खुबसूरत flowers जो है देखने को मिलते हैं so अब बात करते हैं guys fabacy की so fabacy is a very important family from examination point of view यहाँ से काफी सारे question आपके आते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ at the time of sunset यानि सूर्य अस्थ होने के time पर lip tasted यानि आपने टेस्ट किया क्या पी पॉड एंड मुलेटी यानि पी का जो पॉड होता है वो आपने टेस्ट किया और इसके साथ आपने मुलेटी भी टेस्ट की जो की खासी वगएरा में आपका बहुत crucial rule अदा करती है आपको ठीक करने में तो यह जो पी पॉड है आपने ये खाया यानि आपके घर में समलो मटर की सबजी बनी और आपको जुकाम खासी हो रखे तो यहाँ पर आपकी ममी ने जो है आपको एंड में मुलेटी भी खाने को दी तो sunset के time पर यानि रात के time पर आपन important होता है say simply means s e simply means sesbenia ओके तो sesbenia is present over here then आपका lip यहाँ पर बहुत important है lip से क्या है आपका lip से आया आपका lupine okay lp और i तीनों यहाँ पर आ रहे हैं तो lupine आपका यहाँ पर हो गया ornamental sesbenia आपका cattle को feed करने के लिए fodder के तौर पर यूज किया जाता है तो यह बहुत important example है fodder का और sesbenia के साथ आपका trifolium जो है यह भी fodder के तौर पर यूज किया जाता है so this t for trifolium यह आपका trifolium हो जाएगा राइट चलिए फिर पी जो है p का मतलब बिल्कुल simple है यार p का मतलब आपका हो जाएगा p pod ओके या फिर basically sweet p तो इसमें आपको कोई नई चीज नहीं देखनी है sweet p आपका बिल्कुल correct हो जाएगा pod में आपके तीन capital letters है तो यहाँ पर p for क्या हो जाएगा p for हो जाएगा आपका pulses pulses मतलब काफी सारी डालें तो यह डाले अलग अलग type की हो सकती है मेरे दोस्त जैसे कि आपकी moon की डाल हो गई तो वो भी डाले में आ गई इसके अलावा आपकी gram की डाल आ गई चने की डाल इसके अलावा आपकी arhar की डाल आ गई so that is also in pulses इसके अलावा आपका soya bean आ जाता है तो oil में आपका सबसे important हो जाएगा सोया बीन और आपको मिल जाता है मुमपली का तेल that is your groundnut oil so groundnut oil is also very important so ये दो आपके crucial examples हो गए oil के D का मतलब क्या हो गया D का मतलब हो गया आपका dye और पूरे के पूरे इसके अंदर पूरे examples के अंदर एक ही dye है that is your indigophera इससे dye क्यों बोलते हैं क्योंकि इसके नाम में ही color है dye का मतलब होता है color करना okay hair dye से याद कर सकते हो indigo is itself a color okay मैंने indophera लिख दिया indigophera है so indigophera में indigo का मतलब खुदी color है so dye में indigo is the most important thing to note and muleti का मतलब muleti ही है तो यहाँ पर आप तीनो जो families है इनके examples एक पर दोबारा देख लो so bela okay means bela dona ashwa means ashwagandha pay means petunia tea for tobacco tobacco means tobacco itself सबजी में आपका क्या आगया आपका आलू आगया आपका बेगन आगया और आपका क्या आगया तमाटर आगया चली का मतलब चिली यानि आपका spice हो जाएगा आपकी मिर्ची की यहाँ पर बात की गई है aspas that is asparagus okay akela that is alloy koch मतलब colchicum glorious means gloriosa and talented means TL means tulip okay so बिना देखें भी मुझे सारा याद है तो आपको भी हो जाएगा एक particular time के बाद sunset में sun का मतलब sun hem set का मतलब say का मतलब sesbenia lip का मतलब lupin okay tested में क्या आगया आपका trifolium आगया और ये भी आपका fodder के तौर पे use होता है as you know sesbenia के साथ it is also used as a fodder so it is also very important p में आपका sweet pea आगया इसमें यहाँ पर आपकी pulses आगई दालें आगई o का मतलब आपके oils आगए और d का मतलब आपकी dye आगई that is indigophera and muleti means muleti itself okay so यह आपका as a medicine use की जाती है खासी बगएरा के लिए आपका काफी बार जो है अलग-अलग remedies में आपका muleti का use होता है so guys I know कि आप लोगं को यह trick पसंद आई होंगी और अगर slides आपको पसंद आई तो please let me know in the comment section जिससे कि मैं जब भी मुझा time मिले मैं आपनी slides को improvise करता रहूं और इसी तरीके के experiments करता रहूं और अगर आपको यह trick पसंद आई then please give this video a big fat thumbs up and please make sure to subscribe this channel for most amazing content for neat and trans examination experience so lots of love and I'll catch you in the next video thank you so much bye bye take care